कैसा रहेगा आज का आपका दिन? जानिय अपना राशी फन मेश राशी मेश राशी के जातकों के लिए आज का दिन कुछ समस्याई लेकर आ सकता है परिवार में आपको किसी सदस्य के विवास संबंदित कुल महत्कूल फ्रैसला लेना पर सकता है जिसमें आपके लिए बहुत ही सोच विचार कर फ्रेस्टा लेना बहतर रहेगा घर से दूर नौपरी में कारीरत लोग परिवार के सदस्यों से मिलने आ सकती है सामाजिक शेत्रों में आपकी साख चारों ओर रहेगी जिसका आपको काफी ज्यादा लाब मिलेगा व्रिशब राशी के जातकों के लिए आज का दिन कुछ खास रहने वाला है आप सांस्कृतिक कर्क्यमों में सम्मिलित होंगे जहां आपके कुछ खास लोगों से मुलाकात रहती है स्वास्ते के मामने में लापरवाही आपके लिए रुकसान दायत रहीगे इसलिए योग वर वैयाम करते रहें नहीं तो कोई समख्या आ सकती है आपको अपने रुके हुए कामों को पूरा करने का समय उलेगा दिन चर्या में बद्लाव करने का पूरा फायदा उठाएंगे चीवन साथी के सहयोग से आपका कोई अठा हुआ काम बन सकता है मिथुन राशी मिथुन राशी के जातकों के लिए आज का दिन कारेशित्र में लाब के कई अफसर लेकर आएगा आज आप एक से अन्य स्ट्रोट से भी लाब कमाने में काम्याब रहेंगे लेकिन आपको किसी पर अंगविश्वास करना नुकसान गायक रहेंगा संतान आपके द्वारा सौपे गए काम को समय पर पूरा ना करके आपको निराश करेंगे आपका कोई मित्र आज आज आपसे लंगे समय बाद विलाकात कर सकता है पिताजी के साथ चल रही अनुबन आप माफी मांकर सुझाने में काम्याब रहेंगे करक राशी के जातकों को आज एक साथ दूसरे नौकरी का ओफन आ सकता है लेकिन उन्हें अभी पुरानी नौकरी को नहीं छोड़ना है आपके शत्रों आपको परिशान करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे आपका किसी प्रॉपर्टी में पहले किया गया निवेश आपके लिए लाबदायग रहेगा प्रेम जीवन जी रहें लोग साथी को शपन पर लेकर जा सकती है नौकरी में मीठी वानी से अधिकारों का दे जीतने में काम्यान रहेंगे सिंग राशी सिंग राशी के जातकों के लिए आज उन्नती दिलानी वाला रहेगा धर परिवार में किसी मांगलूत उत्सव का आयो चलोगा जिसमें परिवार के सदर से पुरानी बाते भूल कर एक दुसरे के साथ उत्मने मिलने पुराएंगे आपको किसी को व्यर्थ में सला देने से पशना होगा छोटे बच्चों ने यदि आपसे को फर्माईश की थी तो आप उसे पूरी अवश्य करेंगे कारे शेत्र में अपने कारेंगे असानी से पुरा करेंगे कर्ण्य राशी कर्ण्य राशी के जातवों के लिय आज का दिन विजी रहेगा घरेलियूग कामों को निप्ताने के लिए अपनी जिल्चर्या में कुछ भज़ा पर सकते हैं और घर वबहार सभी कारियों को निप्टाने के लिए कफ़ पर रहेंगे आपको परिवार के किसी सदस्य के विभा में आ रही समस्या के लिए भाग दौट करनी होगी माता पिता के आशुवाद से किसी नए व्यपार की शिर्वाद कर सकते ही जो आपके लिए लाबदायब रहेगा तुला राशी तुला राशी के जातक आज का दिन सामाजिक कारे में व्यक्रीट करेंगे आपको किसी परिशन के लिए कुछ रोप्यों का इंतिसाम भी करना पड़ सकता है व्यवसाई कर रहे हैं लोगों की गत्विधिया कुछ कम दो रहेंगी क्योंकि उनके जूनियर उनका साथ थोड़ा कम देंगे किसी संपत्ती से संबंदित विवाद में विजयत राशी हो सकती है जिसका आपकी संपत्ती में जाफा होगा किसी मित्रद्वारा कोई खुष्ठा भी सुने को मिल सकती है विदेशों से व्यवाद की योश्टा बना रहें वोगों को साबधान रहने के अवश्यक्ता व्रश्चिक राशी व्रश्चिक राशी के जाततों के लिए आज का दिन धन के मामले में अच्छा रहेंगा सारे शेत्र में अच्छा मुनापा मिलने की पूरी उम्मीद है आर्टिक स्वित्टी को मस्बूटी में लेगी लेकिन आपके कुछ पुराने कर दे हैं जिन्हें लोग आपसे वापस माल सकती है प्रवपर्टी का काम कर रही लोगों को कोई अच्छा लाब ने सकता है लेकिन परिवार के किसी सदस्य को घर से भीव नौभी के लिए जाना पड़ता है संतान से चल रही कुछ उल्जनों पर बात होगी जिससे आपका मांसिक तनाव थोर सब होगा धनुराशी धनुराशी के जातकों के लिए आज के दिम की शिर्वाथ अच्छी रही लेकिन परिवार में चल रही तन्हें आपको परिशान करें कारे शित्र में आप अपनी सपरात्मत भोच का लाग उठाएंगे जिससे आपके सीनेर के आपकी पासों से प्रसम निखेंगे आपको साजेदारी में किसी गर्षाय को करने से बचना चाहें नहीं तो पार्टनर से आपको भोगा में सकता है कंतान के शिक्षा में आ रहें किसी समस्या को लेकर यात्रा पर जा सकते हैं मकर राशी मकर राशी के जातकों के लिए आज का दिन मिला जुना रहेगा व्यापार कर रहें लोगों को फायदा तो मिलेगा लेकिन गोंस से खुश नहीं होगे समाचिक करिकर्मी से जुड़ने खा आपको फायदा मिलेगा क्योंकि आपके कुछ अच्छे और बढ़े लोगों से संपर्क तापिस मिलेगे सस्वाल पक्ष के किसी वेक्षी से चल रही अनवरी जीवन साथी की मदद से समाथ लोगी नौकरी कर रहे लोग आज नौकरी के साथ का किसी पार्टाइंग कारे में हाथ आजमाने की सोचेंगे जिसमें वो सफल भी होगे कुम्ब राशी के जातकों को आज अपनी देंचर्या में बदलाब करने होगे क्योंकि ये बदलाब आपके काफे सारे काम बना सकते है मीन राश्य के जातिकों के लिए आज का दिन परिवार में खुश्या ने करा सकता है। पाप अपने थन को किसी गरत काम में लगा सकते है।